Hello friends, welcome back to my channel. My name is Ankur Mendiratta. दोस्तों, trial by fire Netflix पर मैंने अभी अभी देखकर ख़त्म किया है। टोटल एपिसोड है सात और हर एपिसोड की एवरेज लेंथ है चालीस से पैंतालीस मिनट। वही मैं कहना चाहूँगा, आप चाहे कमर्शियल सिनेमा देखना पसंद करते हैं, चाहे ड्रामा देखना पसंद करते हैं या कोई भी सिनेमा देखना पसंद करते हैं, अगर आपने trial by fire मिस कर दिया तो ये समझ लो आपने बहुत कुछ मिस कर दिया। भाई कहानी है उपहार सिनेमा की, जो रियल इंसिडेंट पर बेस्ड है। बॉर्डर फिल्म रिलीज हुई थी 1997 में, वहां पर 900 लोग गए थे उस फिल्म को देखने के लिए। तो उस शो में लग जाती है आग, भाई पूरा थिएटर जलकर राख हो जाता है। कुछ लोग बाहर निकल पाते हैं, कुछ लोग वहीं दम घुटकर मर जाते हैं। तो भाई हमारे को दिखाने की कोशिश की है कहानी Abhay Deol और rajshree deshpandey के नज़रिए से। उनके दो बच्चे थे, एक लड़का लड़की, दोनों मूवी देखने जाते हैं और वहां पर उनकी मौत हो जाती है। क्यों? क्योंकि वहां आग आग लग गई थी और आग में झुलसने की वजह से नहीं, वहां पर उनकी मौत हुई थी दम घुटने की वजह से। तो ये किसकी लापरवाही थी? सिनेमा हॉल की, सिनेमा ऑनर्स की, वहां पर काम करने वाले कर्मचारियों की। इसी को दिखाया गया है। भाई सब कुछ पता होते हुए भी हमारी सरकार, जो हमारा उस टाइम का जजमेंट था, इतना ज़्यादा स्लो था, इतना ज़्यादा लाचार था कि वो बड़े-बड़े लोगों के हाथों बिक जाता था, पैसे वालों हाथों बिक जाता था। ये दिखाने की कोशिश की है। भाई जजमेंट आती है लगभग 25 साल के बाद और फिर भी वो सिर्फ और सिर्फ 6 महीने सज़ा काटने के बाद छूट जाते हैं। तो भाई इतनी ज़बरदस्त, इतनी भाई टाइट है ना ये स्टोरी कि देखकर आपको दिमाग घूम जाएगा। सातवां एपिसोड आप नहीं देख पाएंगे, अगर आप कमजोर दिल वाले हैं तो वहीं पर बंद कर देंगे। भाई साहब वहां पर जो रियल इंसिडेंट को जिस तरीके से शूट किया गया है, भाई हेड्स ऑफ है सिनेमाटोग्राफर को और कैमरामैन को, उन्होंने इतनी बहादुरी के साथ, इतनी ब्रेवरी के साथ ऐसे शो को बनाया है, ऐसी कहानी सामने लेकर आए हैं जो काफी समय से छुपी हुई थी, सिर्फ और सिर्फ अखबार के पन्नों में रह गई थी। ये अब शो आया है, प्लीज don't miss it. अगर आप कुछ भी देख रहे हो ना, छोड़ दो और जाकर ये देखो। दम हो तो भाई सातवां एपिसोड पूरा देख लेना, आप रो पड़ेंगे। rajshree deshpandey जो इसमें लीड एक्टर हैं, सैल्यूट है, उन्होंने क्या काम किया है। और Abhay Deol ने भी भाई बहुत अच्छा काम किया है। भाई जाओ और देखो, आप बहुत बहुत कुछ मिस करने वाले हो अगर आपने ये मिस कर दिया तो। वीडियो में इतना ही, कुछ अच्छा लगा चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thanks for watching.